नमस्कार मेरा नाम है सुतिष और आप देख रहे हैं चोथा अस्तम वर्तमान में हम महाराज गन जनपत के नोतनवा विदान सवा छेत्र में हैं और यहां पर बीजेपी के जो तमाम समर्थक हैं कारे करता हैं वह अपने अस्तर से जो यहां के लोक सवा प्रत्यासी हैं पंकत चौधरी उनके लिए जनसंपर्ग कर रहे हैं ऐसे में ही नोतनवा के बहुत ही प्रतिष्ठित व्यवसाई और व्यापारी नेता सुदाखर जैस्वाल जी हमारे साथ मौजूद है उनसे जानेंगे कि इस बार जो है महराज गंज का जो चुनाव है लोकसभा का वह किस प्र उनसे बाद कहना चाहूँगा और इस मौके का लाब मैं इस प्रकार से उठाना चाहूँगा कि आने वाले एक जून को नौतनवा लोकसभा का चुनाव है महराज गंज किसे सिर्फ भार रह चुनाव नहीं है यह हमारे आन्यने प्रधानमंत्री स्रीम नरेंद्र नहीं मिला था आने वाले समय में आप लोग देखेंगे जब चार्जुन को निड़ए निकलेगा तो चार्जुन को हमारे हम सब के प्रियर प्रधानमंत्री स्री नरेंद वो दीजी तीसरी बार भारी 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 बहुमत के साथ 400 पार जो उनका नारा है निश्चित रूप स थे क्या लगता है उसके महाराज गंज में महाल बहुत ही पॉजटिव है और मेरी विभिन आपको बताना चाहूंगा कि मैं अखिल भारती वहश महा सम्मेलन का जिलाध्यश भी हूं महाराज गंज का तो मेरी विबिन अपने न के वाल अपने विरादरी में वहश्यों में बलकि अनेक बाद्यम से लोगों से जब चर्चा होती है तो उन लोगों में एकडम बिलकुल क्लियर कट ये भावना है कि इस बार नरेंद्रमोदी जी और हमारे मानने सांसद जो मंत्री जी भी है केंद्री वित्राज मंत्री जी उनके पक्चे में बहुत अभूत पूर्व सम मरतंगा महलिक पैदा हुआ है और लोग एकडम बिलकुल इंतजार कर रहे हैं कि एक जुना है और वो बटन तोड मतों को अपने प्रत्यासी श्री पंका चौदरी जी को देंगे और वो कम से कम मेरा ऐसा मानना है और लोगों से चर्चा करने के बाद ये मैंने अपना निका और ये एक चीज़ पर और डिपेंड करता है कि लोग निकल करके घरों से मतों को डाले बहुत सारे लोग मैं उनलोगों से आपके माद्यम से अपील भी करना चाहूंगा कि वो एक जुन को घरों से निकले और मत को डाले और महराज गंज का इतिहास रहा है कि ज्यादा से ज एक दम हतोसाहित है विपख्ची मत भी नहीं पड़ रहा है तो यह हम यह चाह रहे हैं कि विपख्च के लोग भी आएं और अपना मत डाले कमसे कम मत बूथों पर जाएं और अपने मत को डाले तो निश्यूरू से जब ज्यादा मत पड़ेंगे तो चुनाओं का भी आनन् विक्सित भारत बनाने का लख्चर रखा हुआ है और मेरा यह मानना है यह सही समय है कि भारत को 2047 बन जाना चाहिए विक्सित भारत का मतलब हगर हम यह समझने कि सिर्व उची उची बलड़ गे अच्छी सड़क अच्छा अच्छी स्वास्त वेवस्ता सिर्फ यहीं नहीं विक्सित भारत में प्रतेक नागरिक को एक सुरक्षा का भाव होगा प्रतेक नागरिक का धेर किया जाएगा और आपने देखा होगा भारती जन्ता पार्टी की सरकार यह नहीं है कि एक दिन में वो उसको विक्सित भारत बनाना है इसलिए 2047 का रखा गया है यह क्रम कि जिससे आयुस्मान योजना के द्वारा कम से कम नागरिकों में एक स्वास्त के प्रति उनको कुछ सुरक्चा दी जा यह दीरे दीरे इस आयुस्मान योजना को और अन्य तरीके को बाकी इंफ्रेस्ट्रक्चर के साथ जब जोड़ा जाएगा तो निश्चित रूप से कर सकते हैं आज की सरकार इस चीज़ का ख्याल कर रही है वह सड़कों को आप देख रहे होंगे जो फोर्लेंड बन रहा है अभी हमारे नौतनमा गोरेपूर का जो हाईवे बन रहा है आप देख रहे होंगे यहां पर एक रोड ओवर प्रिज जगह जगह पर बनाये जा रह आ हमारे देश में करीब दूनी अयरपोर्ट हो गाये पिशला तस सालों में करें प्रैवल करने के लिए आपने यह भी वियंए सुना की हमारे देश में अभी करीब य होगत बांद आज K वे लेकिन आपि आपने ने nin ङौर और jegen इसने हमारे देश में कॉमर्शिल एरक्राफ्ट इसले 70-75 सालों में हुए है उससे ज्यादा उसका सवाया का ओर्डर किया जा चुका है तो यह सब हमको उस लक्ष की दरफ ले जाएगा और यह कोई एक सेक्टर में ऐसा नहीं है जिसमें कारे हो रहा है सारे सेक्टर जितने भ और नाम देने वाली योजनाई बना सके ऐसे सरकार हम पर शाशन करें और उसके हिसाब से हम लोग देश को आगे बढ़ा है वह यह कहते हैं बेरोजगारी की सबसे ज्यादा बेरोजगारी है आपका यह कहना इससे मैं सहमत नहीं हूं कि बेरोजगारी का सुचिकांग या ब अपने यह देखा होगा मोधी जीनर गुद्रा योजना लाई उससे करीब 42 करोन लोगों को सवरोजगार के लिए प्रेडित गया हूं को अउसके धन मिला और वह सवरोजगार अपराप्ति कि दो इसलिए यह आवशरकार का मतलब सिर्प सरकारी हि नौकरी नहीं होती है अ refin क्यालिस करोन लोगों को जब मुद्रा योजना की द्वारा धनताफ कुआ तो निश्चित रूप से उन्होंने त्यूच किया और विकास कि जो इतने कारे सारे कारे चल रहा है इसमें भी लोगों को रोजगार मिली रहा है तो योजना का परड़ाम कई बार तुरंद मिल जात है जिसमें हम लोग कोवीड महामारी से जूझे हैं वो कोवीड महामारी का कितना बड़ा परड़ाम था अगर कोई दूसरी सरकार होती तो पता नहीं हमारी एकोनॉमिक रहश हो जाती अपने अगल बगल के देशों को देखा होगा हमारे बगल में ही नेपाल है आज की कि हम लोगों को एक अच्छी सरकार को जादा से जादा समर्दन देना चाहिए आप यह भी देख रहा होंगे जब हमारी सरकार मजबूत होने शुरू हुई मैं इसको इंटरनेशनल फोरम में भी ले जाऊंगा तो विदेश की तमाम एजेंसिया जिसे चाइना वो लोग एक कि जब कोवी सिल्ड के टीके लगाया जा रहा है तो सरकार ने बड़ा बढ़ चड़ के इसका परचार किया कि यह सरकार लगवा रही है और जैसे ही एक रिसर्च में सामने आया वो जुनकों भी लगए हैं उससे जो ब्लड क्लाटिंग की समस्या है वह आ रही है और उससे क जिम्मेदार है आपको एक दो अगर लाखों में एक दो इंसीडेंट कहीं पर दिख गया तो इसका मतलब यह नहीं हो गया कि वह कोई शील्ड का ठीका ही बिलकुल उसके लिए जिम्मेदार है उसके लिए तमाम फैक्टर भी और भी जिम्मेदार हो सकते मैं इसका आप ही रही है पता नहीं वह की गलत है मुझे पता नहीं है तो वह प्रतिसत में इतना कम है वह 0.00100 IST उस भी नहीं होना चाहिए लेकिन अगर वो रहा है तो वह तरीके से हमारे देश में आरे भाई बहनों को बचाया गया वह बहुत ही नकण्य है तो इसको इसको इसे हमें यह विपक्ष आप पहला आया गया एक प्रोपागेंडा है हमको इस पर भौत ध्यान नहीं देना चाहि सेया तो यहीं व्यपारी समाज विरोद कर रहा था इस सरकाय का लेकिन अगर देखा जाए तो यह जह हैं Oldsmills सबसे बड़ाम लोगों को कम्प्लाइंस करने पड़िए लोगों को कम्प्लाइंस करना पड़ता है तो उसक्लीफ लेकिन कोई भारत जैसा बड़ादेस अगर महां कर compliance नहीं होंगे तो देश को हमारा विक्सित नहीं बन सकता है हमारा देश आगे नहीं जा सकता है तो हमारा लेकिन फॉर्मल एकोनोमी हमारी बढ़नी सबस्ब करना person तो हमारे इसा ट्रेट कैसे करेंगे तो इसी लिए यह आवश्या कि है कि हमारी फॉर्बल एकोनॉमी बना चाहिए और हमने देखा होगा अप्रेल या मार्च मां का मुझे ठीक से यादे जा रहा है डेटा देखा होगा दो लाग दस अजार क्रोल उप्या जी एस्टी पे कले समझेंगे तभी लोग हमारे महत्यों को समझेंगे और हमको उसी तरीकी से उसी प्लेटफॉर्म पर बैठाएंगे बिल्कुल समय की बात दोता है नहीं तो आपसे बात्चीत करने में बड़ा मजा आ रहा था और इसको लंबा कीशते लेकिन चुकि समय कम है इस वजह से हम इस बात्चीत को यहीं खत्म करते हैं बागी इस खबर को लेकर आप क्या कहना चाहते हैं हमारा कमेंट बक्स खुला हुआ है उसमें आप अपनी राय रख सकते हैं